थकना नहीं, थमना नहीं, रुकना नहीं, झुकना नहीं, आगे ही आगे बढ़ते जाना है, आगे ही आगे बढ़ते जाना है, क्योंकि पतझड़ के बाद बसंत आना है, क्योंकि पतझड़ के बाद बसंत आना है। तो मेरे दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार आप सभी लोगों के साथ में lab assistant के लिए मेरे द्वारा physics की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। लेकिन लगातार विद्यार्थी जो है मेरे से कांटेक्ट करते हैं और लगातार आप छोटे भाई बहन मेरे से बार बार पूछते रहते हैं कि सर हम जो है मैथ से हैं तो हम बायो कैसे तैयार करें, बायो वाला कहता है सर physics समझ में नहीं आती, chemistry समझ में नहीं आती, क्या करूं, कैसे पढ़ूं, ये सब डाउट रहते हैं। अब physics के अंदर तो जो है हमने एक वन स्टॉप सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवा दिया है प्रीतम एजुकेशन ऐप पर, कंप्लीट physics का कोर्स, जिसके अंदर हर प्रकार का क्वेश्चन करवा दिया जाएगा और आप लोगों के लिए जो है कंप्लीट थ्योरी, नोट्स वगैरह सब कुछ। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि राजस्थान एकेडमी ने ऐसा किया है कि जैसे ही विद्यार्थी कोई कोर्स बाय करे तो उस विद्यार्थी को कोर्स बाय करते ही संपूर्ण नोट्स एक साथ मिल जाते हैं। साथ ही साथ जैसे ही वो कोर्स बाय करता है तो उस विद्यार्थी को जो है सभी वीडियो जो अभी तक पढ़ाई गई है वो एक साथ मिल जाती है। ऐसा नहीं कि एक एक वीडियो ऐड हो गई है, ऐसा नहीं है। संपूर्ण नोट्स और संपूर्ण क्लासेस एक साथ ही उसे प्रोवाइड करवा दी जाती है। और हमारा टारगेट भी यही है कि हम नवंबर से पहले ही कोर्स पूरा दे दें विद्यार्थी को। उसके लिए रात दिन मैं और हमारे साथ में हमारी पूरी टीम लगी हुई है कि आप लोगों का कोर्स जो है जल्दी से जल्दी पूरा हो जाए। जिन विद्यार्थियों ने कोर्स लिया है आप उन विद्यार्थियों से जो है फीडबैक ले सकते हैं कि किस प्रकार का पढ़ाया जा रहा है और कैसे लगातार क्लासेस वगैरह चल रही है। लेकिन लगातार विद्यार्थियों का अब डाउट है कि एक तो भाई प्रीतम एजुकेशन ऐप कैसा दिखता है ना, चलो भाई तो दिखा देता हूं। ये इस प्रकार का प्रीतम एजुकेशन ऐप आपको दिखाई देता है। आप इस प्रीतम एजुकेशन ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर physics का कोर्स मात्र और मात्र निन्यानवे रुपए में अवेलेबल करवाया जा रहा है। कितने रुपए में? निन्यानवे रुपए में, ठीक है ना, बहुत ही सस्ता। अब इससे कम कोई मतलब आपको अवेलेबल करवा देवे तो देख लेना भाई, नाइन्टी नाइन रुपए में, वो भी आपको कंप्लीट वीडियो सॉल्व मतलब पूरा आपके लेक्चर्स रहेंगे। फिर एक एक video topic wise practice session का अलग से वीडियो आएगा। उसके बाद में आपके टॉपिक वाइज परफेक्ट एकदम आपको नोट्स पीडीएफ के अवेलेबल करवाए जा रहे हैं और आपके जो भी डाउट्स होंगे वो क्लियर किए जा रहे हैं। इसके अलावा अगर आगे टेस्ट सीरीज लाएंगे हम, पूरी तैयारी है टेस्ट सीरीज राजस्थान की जीके की हो, चाहे इंडिया जीके की हो, चाहे फिर आपके जो है।
किसकी हो, तो आपके physics की हो, chemistry की हो, Biology की हो, तो उसमें जो है आप लोगों को जो भी कोर्स बाय कर चुका होगा उसे निश्चित रूप से ही हमारी तरफ से डिस्काउंट दिया जाएगा। ठीक है, चलिए इसी के साथ बता दूं आपको कि ये हमारा टेलीग्राम चैनल है RAJASTHAN ACADEMY SIROHI नाम से। आप इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पर लगातार हम जो है अपडेट्स देते रहते हैं और इस पर अभी वर्तमान में लगभग 2500 से भी ज्यादा विद्यार्थी जुड़े हुए हैं। चलिए अब हम बात करते हैं, ये तो सूचना उनके लिए जो लगातार मुझे मैसेजेस करते रहते हैं, फिर पूछते हैं सर कौन सा ऐप डाउनलोड करूं, कहां से करूं, है ना। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, चैनल के अबाउट में भी मिल जाएगा। अब बात करता हूं आज के लेक्चर की। तो आज के अंदर हमारे को क्या डिस्कस करना है कि एक तो मैथ्स के विद्यार्थी जो है थोड़ा सा बायो को लेकर के डर रहे हैं कि भैया बायो कैसे तैयार करूं, है ना। तो भाई तेरी बायो तैयार करवाने की गारंटी मैं लेता हूं। अब मैं बताऊंगा अभी रास्ता आपको सीधे सीधे, जैसे मैंने जीके का वन स्टॉप सॉल्यूशन बता दिया वैसे ही। और हाँ, एक खुशखबरी है आप सभी लोगों के लिए कि राजस्थान जीके जो है वो आप लोगों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट स्टार्ट किया जा रहा है। आप लोग जो है वहां से पढ़ सकते हैं, जिसके अंदर मैं राजस्थान अध्ययन की किताबें लाइन बाय लाइन जो है हमारे यूट्यूब चैनल पर पढ़ाने वाला हूं। उसके लेक्चर्स रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो चुके हैं और जैसे ही तीन चार वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड स्टार्ट हो जाएंगे उसके बाद कंटिन्यूअसली क्लासें आ सके, इसके लिए जो है पहले ही हम सेशन रिकॉर्ड कर रहे हैं। और उसमें भी क्या रहेगी विशेषता, तो एक लेक्चर एक टॉपिक, मतलब पूरा जो है दो घंटे का लेक्चर भी हो सकता है, ढाई घंटे का भी हो सकता है, लेकिन एक चैप्टर का एक ही वीडियो आएगा और यूट्यूब पर आएगा फ्री ऑफ कॉस्ट हर एक विद्यार्थी के लिए। अब Biology का वन स्टॉप सॉल्यूशन अभी बता दूंगा और chemistry का भी क्या क्या डिस्कस करेंगे, कैसे तो पढ़ना है आपको, है ना। मैथ्स वालों को थोड़ा डाउट है बायो को लेकर, क्या करना है, क्या पढ़ना है, इसको भी क्लियर करेंगे और कहां से पढ़ना है ये भी बता दिया जाएगा। अब कुछ विद्यार्थी कहते हैं सर हम वहां से नोट्स पढ़ ले क्या, वो पढ़ ले क्या, उसके नोट्स पढ़ ले, उसके नोट्स पढ़ ले, या आरबीएससी की किताब पढ़ू या एनसीईआरटी की किताब पढ़ू। तो ये सभी डाउट्स मैं आपके क्लियर करने जा रहा हूं। आप अपनी कॉपी निकाल लीजिए और शांति से लिख लीजिए। मैं तो कहूंगा लिखिए, आप जो भी आपको बताया जा रहा है लिखिए। देखो भाई, सबसे पहले तो आरबीएससी की किताब या एनसीईआरटी, है ना। देखो भाई, आरबीएससी की किताबों के अंदर फैक्ट्स ज्यादा होते हैं और सीधे सीधे तरीके से बात करूं तो आरबीएससी की जो किताबें हैं उसमें ज्यादा मतलब जितनी चीज होगी ना वो उसी किताब में दे रखी होगी। ऐसा नहीं होगा कि उसे इंटरलिंक कोई टॉपिक इधर उधर होगा। एनसीईआरटी में ऐसा नहीं है। एनसीईआरटी क्या करती है, एक लाइन भी लिख ली ना तो उस लाइन के बहुत सारे जो है मतलब पूरे अलग ही कॉन्सेप्ट लेवल पर जाएगा वो, तो उसको समझने के लिए थोड़ा सा टफनेस रहती है। एनसीईआरटी जरूर जो है टफ लैंग्वेज में लिखी गई है, ये बात हर कोई मानता है, चाहे बड़े से बड़े धुलंधर टीचर हो, चाहे हमको कोटा में पढ़ाने वाले टीचर हो, वो भी कहते थे, बिल्कुल ये सही बात है। तो थोड़ा सा हमारे एनसीईआरटी की समस्या रहती है। आरबीएससी की किताब में क्या तकलीफ है कि भैया हमारे पास में आरबीएससी की किताब है नहीं, है ना। तो आरबीएससी की किताब है बहुत अच्छी, मैंने आपको जो है पीडीएफ नोट्स भी शेयर करे थे उसके, आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखा है तो वहां मिल जाएंगे आपको, है ना। तो अब क्या समस्या है आपको पता है, आपको क्या करना है वो देखो। आपको जो है Biology के लिए, किसके लिए, Biology के लिए, जीव विज्ञान के लिए आरबीएससी की जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक है, जो पुरानी वाली है, है ना, ये दोनों किताबें मैं आप लोगों को हमारे ऐप के ऊपर फ्री में अवेलेबल करवा दूंगा। आप जो है वहां से इसे पढ़ पाएंगे। तो हमारा ऐप अभी ही डाउनलोड कर लेना भाई। यहाँ पर जो है आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल रहेगी। इसके साथ में राजस्थान जीके की जो किताबें हैं वो भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे ताकि विद्यार्थी को एक वन स्टॉप सॉल्यूशन मिल जाए। वो एक बार ऐप डाउनलोड करे तो उसके जीके की समस्या खत्म, साइंस के पोर्शन की भी समस्या खत्म हो जाए। ठीक है, अब रही बात हमारे chemistry की, तो chemistry के अंदर मुझे जो है ना पर्सनली एनसीईआरटी थोड़ी अच्छी लगती है, क्योंकि उसमें थोड़ा सा सही दे रखा है कॉन्सेप्ट वाइज भी, और उसमें जो है थोड़ा सा अच्छे से कवर है, रंगीन वंगीन है तो पढ़ने में थोड़ा मजा आ जाता है। आप सर अब हम कौन सी पढ़े, तो भाई देखो आपको जिसकी लैंग्वेज समझ में आ जाए, अगर आपके पास आरबीएससी की किताब है तो आरबीएससी की पढ़ लो, या फिर जो आपने ट्वेल्थ क्लास में जो किताब पढ़ रखी हो एनसीईआरटी पढ़ रखी है तो एनसीईआरटी ही पढ़ो, और ट्वेल्थ की जो आरबीएससी की किताब पढ़ रखी हो तो आरबीएससी की पढ़ो, सबसे बेस्ट तो यही रहेगा। ठीक है, दूसरी बात आप पूछते हैं भाई नोट्स, तो ये तो आरबीएससी और एनसीईआरटी तो कंप्लीट हो गया आपके, जो आपने पढ़ रखी हो ना वो पढ़ लो। अगर वो आपको नहीं सूटेबल है तो फिर आप जो है आरबीएससी की जो बायो की किताब है इलेवन ट्वेल्थ की, वो तो मैं अवेलेबल करवा रहा हूं। chemistry की हमारे पास है नहीं, किसी के पास हो तो टेलीग्राम पर हमारे आ जाती है। कई विद्यार्थियों ने भूगोल वगैरह की किताब शेयर की है, तो आप भी जो है वहां जुड़ जाइए, आपको मिल जाएगी। ठीक है, दूसरा नोट्स की बात करते हैं। देखो पर्सनली मैं जो है ना किसी के भी नोट्स नहीं पढ़ता हूं, मेरी खुद की तैयारी के दौरान बता रहा हूं, चाहे मैंने आईआईटी की तैयारी की हो, रेलवे के एएलपी एग्जाम को क्वालिफाई किया हो, एलडीसी क्वालिफाई किया हो, lab assistant क्वालिफाई किया हो, या अभी जो आईआईटी जोधपुर से मेरा जो डाटा साइंस और एआई में सिलेक्शन हुआ वहां की बात करें, कहीं पर भी मैंने जो है ना कभी भी किसी और के नोट्स या किसी और का रिकमेंड किया हुआ कंटेंट नहीं पढ़ा। क्यों नहीं पढ़ा? क्योंकि देखो नोट्स जो है उस विद्यार्थी ने अपनी इच्छा अनुसार लिखे होंगे, उसको जो अच्छा लगा होगा, उसको जो टफ चीज लगी होगी, उसने उसको नोट्स बनाया होगा। अब जरूरी थोड़ी है कि आपको भी वही चीज टफ लगेगी। और नोट्स में से डायरेक्ट क्वेश्चन आना जो है ना, वो सीधे सीधे से एक तरह से पागल बनाने का तरीका है और कुछ नहीं है भाई। नोट्स भी तो कहाँ से बनाए, किताब में से। तो यार किताब में से ही वो आया है। अब नोट्स हमें नोट्स में से क्या मेरे नोट्स में से आएगा? अरे भाई किसी के भी नोट्स में से कुछ नहीं आता, आता सब किताबों में से है। किताब पढ़िए, अगर किताब पढ़ोगे तो भरपूर नॉलेज मिलेगा। अगर उसके आसपास इर्द गिर्द का क्वेश्चन भी आ गया ना तो भी सही कर जाओगे। समझ में आई बात? अगर आप नोट्स पढ़कर गए हो तो नोट्स में जितना लिखा हुआ है उतना ही आपके जो है क्वेश्चन सही हो सकता है। अगर उसके इर्द गिर्द घूम गया कभी क्वेश्चन तो आप नहीं कर पाओगे। जैसे physics के अंदर बात करूं, रिजिड बॉडी के अंदर आपके पाठ्यक्रम में द्रव्यमान केंद्र से जो है क्वेश्चन आ गया, फिर उस द्रव्यमान केंद्र के क्वेश्चन में जो है ना आपके इक्वेशन यूज हो रही थी, कौन सी, जो गति की समीकरण होती है, वैसे ही घूर्णन गति की भी समीकरण होती है। घूर्णन गति की समीकरण आपके पाठ्यक्रम के सिलेबस में नहीं थी, फिर अब उससे क्वेश्चन आ गया। जो physics पढ़ करके गया था, डीप लेवल नॉलेज लेकर के गया था, या आसपास की चीजें जो खुद से पढ़ कर गया था, उसके तो सिलेक्शन हुआ, जो नोट्स के भरोसे बैठा रहा उसका डब्बा गोल हो गया। तो इसलिए नोट्स पर्टिकुलर जो है ना किसी के भी हो मत पढ़िए, भले टॉपर के क्यों नहीं हो। देखो भाई, फर्स्ट रैंक आना, सेकंड रैंक आना, टॉप टेन में पहुंच जाना या सिलेक्शन, मेरा ये मानना है किसी का भी सिलेक्शन हो रहा है तो वो बराबर ही है, क्योंकि फर्स्ट रैंक तो ऐसा है कि दस बारह क्वेश्चन सही हो जाएंगे तो वो फर्स्ट रैंक ले आएगा, है ना। आप यूपीएससी में देखिए, आप किसी में भी देखिए, तो इससे अब है ना मतलब टैलेंट शो नहीं हो सकता, या किसी की टीचिंग स्किल पे आप जो है ये सोचो कि भाई इसके नोट्स में से ही आ जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। पेपर बनाने वाले किताब में से बना रहे हैं तो आपको भी किताब ही पढ़नी चाहिए, ठीक। अब तीसरा डाउट, मैथ्स वाले Biology कैसे तैयार करें, है ना। अब हमारे क्या है कि एक कीड़ा होता है दिमाग में, वो कीड़ा ये होता है कि हम जाते ही Biology के अंदर बॉटनी वाले भाग में घुसते हैं। कहाँ घुसते हैं? बॉटनी वाले भाग में। अरे भाई Biology के दो भाग हैं, बॉटनी और जूलॉजी। पहले जूलॉजी तैयार करो, मैं दस बार बोल चुका हूं, पहले जूलॉजी तैयार करो। चाहे आप बायो का विद्यार्थी होगा ना, उससे भी पूछ लो, वो भी यही कहेगा कि जूलॉजी पढ़ने में मजा आता है। तो आपको भी जूलॉजी पढ़ने में मजा आ जाएगा। जूलॉजी का पाठ्यक्रम तो देखो, आपको पढ़ने में एक अलग ही मजा आएगा। और मैं बता रहा हूं, अगर आपने ये जो आरबीएससी की किताबें है ना इलेवन ट्वेल्थ, इसमें से इसके जो जो टॉपिक्स है जूलॉजी के पढ़ लिए तो एक भी क्वेश्चन इधर उधर नहीं हिलने वाला है। समझ में आई बात? इसलिए पहले मैथ्स वाले विद्यार्थी जूलॉजी को तैयार करो, उसके बाद में जब आपको लगे कि हमारे physics भी तैयार हो गई, हमारी chemistry भी तैयार हो गई, हमारे जूलॉजी भी तैयार हो गई, हमारा राजस्थान जीके भी तैयार हो गया, उसके बाद आप जो है ना जरूर से बॉटनी पर टाइम दीजिए, मेरी तरफ से कोई मना नहीं है। लेकिन अभी बॉटनी पर बिल्कुल मत उलझिए, क्योंकि बॉटनी जूलॉजी का बराबर भाग है। जितने बॉटनी के क्वेश्चन आने हैं उतने ही जूलॉजी के क्वेश्चन आने हैं। तो हम जो है बॉटनी के 16-17 क्वेश्चंस के लिए क्यों हमारी पूरी बायो दाव पे लगाए, क्यों chemistry दाव पर लगाए, क्यों physics दाव पर लगाए, या क्यों राजस्थान जीके दाव पर लगाए। सिलेक्शन के लिए जो नंबर चाहिए वो हर क्वेश्चन का इक्वल है। चाहे आप राजस्थान जीके पढ़कर जाइए, चाहे आप इंडिया जीके पढ़कर जाइए, चाहे आप physics पढ़कर जाइए, चाहे chemistry, चाहे बायो, वहां पर ये नहीं देखा जाएगा कि आपने बायो के क्वेश्चन ज्यादा अच्छे किए तो आपका सिलेक्शन पहले। भाई ऐसा तो है नहीं कुछ रूल, वहां तो सभी के नंबर इक्वल है। तो हमें हमारे क्वेश्चन ज्यादा सही करने हैं। क्वेश्चन ज्यादा सही, सही कब होंगे, कद होला आपका क्वेश्चन सही है, आपके क्वेश्चन तब सही होंगे मेरे दोस्त, थारा सगलारा क्वेश्चन जद सही वेला जब थे थारो खुद रे हिसाब पढ़े जाओला। मतलब आप सब अपने अपने हिसाब से पढ़कर जाओगे ना मेरे दोस्त, तो, तो आपका सिलेक्शन होगा। किसी और के कहने पर बॉटनी पढ़ रहे हो, किसी और के कहने पर कुछ कर रहे हो, चाहे मेरे कहने पर ये कर रहे हो वो कर रहे हो, उससे नहीं होगा। आप अपने इच्छा अनुसार आपका मस्तिष्क क्या कहता है वो करिए, ठीक है। ये मैंने एक रास्ता बताया है कि जूलॉजी एक अच्छा पोर्शन है, पढ़ने में मजा आता है, मानव से संबंधित है, सामान्य विज्ञान में भी यही पढ़ा जाता है, इसलिए आपके डेली रूटीन में है तो आपको याद हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद में चौथा, सर अभी हम कैसे पढ़ें, है ना, पढ़ना कैसे है भाई। देखो पढ़ना कैसे है इसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आप जो है ना इस दिमाग को थोड़ा स्थिर करो। क्या करो, स्थिर करो, मन को एकदम शांत करो और अपने मन में एक विश्वास लाओ कि हाँ भाई lab assistant की भर्ती आई है और lab assistant की भर्ती का एग्जाम नवंबर 2025 में होगा, मेरे पास में 12 महीने हैं। नहीं हो तो ये जो है ना 21 दिन 22 दिन रोज सुबह उठकर बोलो कि lab assistant की भर्ती आई है, 25 नवंबर को जो नवंबर 2025 में इसका एग्जाम है और मुझे इसकी तैयारी करनी है। ये आपके दिमाग का एक कोटेशन बना लो, इसको बार बार बोलते रहो तो आपका दिमाग जो है ना कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ भाई भर्ती तो आएगी और भर्ती का एग्जाम डेट आ गई है तो भर्ती आएगी। अब कितने पद आएंगे, क्या होगा, इस पर ज्यादा विचार करने से बढ़िया है कि आप अपने टारगेट को फिक्स करो। आपके पास है 12 महीने।
है ना। बारह महीने हैं तो बारह महीने के अंदर आपको पेपर फर्स्ट भी तैयार करना है और पेपर सेकंड भी तैयार करना है। अभी से टेस्ट सीरीज वगैरह में मत उलझो, अभी से जो है ना मतलब ज्यादा ऐसे फाफू मत हो जाओ, ये भी कर लूंगा वो भी कर लूंगा, वहां से भी पढ़ लूंगा वहां से भी पढ़ लूंगा, नहीं पड़ेगा। बारह महीने ही है, बारह साल नहीं है, बारह महीने हैं और बारह महीने में उतना ही पढ़ा जा सकता है जितना आपकी कैपेसिटी है। आप कैपेसिटी से ज्यादा ही सोच रहे हो कि वो भी कर लूंगा, दस हजार जीके के क्वेश्चन लगा दूंगा, पांच हजार physics के क्वेश्चन लगा दूंगा। धीरज धीरज, धैर्य, पेशेंस, थोड़ा शांत रहिए, है ना। तो थोड़ा शांत रहेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मेरे पास में बारह महीने तो है, लेकिन पेपर भी दो दो है और इसमें तीन तीन सब्जेक्ट है और इसमें भी आपके तीन चार सब्जेक्ट तो मान ही लो भाई, राजस्थान का history, art and culture, geography, India का जीके और फिर साइकोलॉजी और करंट अफेयर्स, तो इसमें भी तीन चार सब्जेक्ट है। तो अब आप इसमें क्या करें, सबसे पहले देखिए राजस्थान जीके आप जो है ना आज से अगर चार पांच महीने बाद भी शुरू करते हैं, एक बार मतलब साइंस का पोर्शन पढ़ने के बाद, तब भी आप कर सकते हैं। हाँ, क्यों? क्योंकि राजस्थान जीके में कोई कॉन्सेप्ट तो है नहीं, कोई क्वेश्चन अप्लाई करने के लिए प्रैक्टिस तो करनी है नहीं। आपको करना क्या है, रट्टा मार के क्वेश्चन आएगा उसको सही करना है। तो उसका बेस्ट वे ये है कि आपके पास जब एक बार ये साइंस वाले पोर्शन कंप्लीट हो जाए, क्योंकि साइंस वाले पोर्शन में आपको प्रैक्टिस करनी होगी, chemistry में प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, Biology में प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और physics में तो सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जब ये प्रैक्टिस वगैरह हो जाएगी ना, उसके बाद आप इस पेपर टू पर जाना। पेपर टू पर अभी, सॉरी पेपर वन पर जो है बाद में जाना। अभी से ही इसकी चिंता मत करो और अभी से ही इसी में मत उलझ जाओ कि मुझे बस पेपर फर्स्ट तैयार करना है, पेपर फर्स्ट तैयार करना है। भाई पेपर फर्स्ट तो तैयार कर लेगा, लेकिन अगर जो है ना तूने पेपर टू तैयार नहीं किया तो बाकियों से पिछड़ जाएगा, क्योंकि आपका पटवारी की तैयारी करने वाला, ग्राम सेवक की तैयारी करने वाला, इवन सेकंड ग्रेड की तैयारी करने वाला विद्यार्थी भी इस एग्जाम को देगा। उसका राजस्थान जीके ऑलरेडी तैयार है, अब वो आपको कॉम्पीट कर रहा है, तो आपको उसको अगर है ना हटाना है अपने रास्ते से, तो आपके पास एक सॉल्यूशन है, वो है साइंस का पेपर। आप इस पेपर पर फोकस करिए, इसको जो है ज्यादा अच्छे से तैयार करिए। जब ये पूरा एकदम अच्छे से तैयार हो जाए, एक बार आप इसका पूरा पाठ्यक्रम पढ़ लेवे, उसके बाद में जो है आप इस जीके वाले पेपर पर जाइए। समझ में आई बात मेरी? तो मेरी बात आपके दिमाग में घुसी होगी कि हमें पहले पेपर टू तैयार करना है और इसका भी समय डिसाइड कर लो कितना भाई, हद से हद तीन महीने मैक्सिमम।
तीन महीने आप जो है ना एक बार अच्छे से नोट्स बनाने के लिए और पढ़ने के लिए पेपर टू को दीजिए, यानी नवंबर, दिसंबर और जनवरी, ये तीन महीने जो है आप इसको दे दीजिए। किसको? पेपर सेकंड को। समझ में आ गई बात? ये तीन महीने देने के अंदर अंदर आप जो है physics, chemistry और Biology पूरा तैयार कर लीजिए। अगर आप ढंग से पढ़ते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि एक महीने और दस दिन पंद्रह दिन के अंदर अंदर जो है ना physics और chemistry के कंप्लीट नोट्स बनाए जा सकते हैं, क्योंकि 10-10 टॉपिक ही है, 20 ही टॉपिक है, और उसमें से भी जो जो आपके टॉपिक मेंशन है उन्हीं को आपको पढ़ना है, क्वेश्चन वहीं से आ रहे हैं। समझ में आई बात? फिर आप जो है ना इस पे तैयारी करो, किस पे? आपका पेपर वन को, और पेपर टू को साथ के साथ प्रैक्टिस और रिवीजन करते चलो। समझ में आई बात? तो अभी तीन चार महीने तक आप इधर उधर कहीं भी भटकिए मत, अपने मेन फोकस पर आ जाइए, पेपर सेकंड पे तैयारी करिए। समझ में आई बात? मैथ्स वालों को क्या करना है वो भी समझा दिया है, तो अब मेरी बात आपके क्लियर हो गई होगी। अब मैं आपको कुछ सूचना दे देता हूं। जैसे एक सूचना ये है कि आपकी डिमांड है कि भाई chemistry का कोर्स भी शुरू कर दो, है ना, क्योंकि chemistry हमने लास्ट बार भी पढ़ा रखी है, यूट्यूब पर वीडियो अवेलेबल है, विद्यार्थियों ने देखे, जिसने नहीं देखे है प्लेलिस्ट में जाकर देखो तो आपको पता चलेगा कि क्या कंटेंट था, या फिर पीडीएफ जो है वो हमने टेलीग्राम पर शेयर कर रखी है, वो देखो। तो विद्यार्थियों का विश्वास है chemistry का कोर्स का, है ना। तो chemistry का कोर्स मैं पहले ही बता दूं, अभी से मैं शुरू नहीं करूंगा जब तक मेरे पास में मेरे physics का 50% कोर्स नहीं हो जाता, क्योंकि मैं बिल्कुल भी जो है ऐसा नहीं करूंगा कि वो भी अपलोड, वो भी चालू, वो भी चालू और बच्चे जो है परेशान हो। नहीं, अपना टारगेट है कि पहले अपन physics का 50% कोर्स करवा चुके होंगे, 50% में से तीन टॉपिक हो चुके हैं, चौथा टॉपिक दो वीडियो जा चुकी है, ऑप्टिक्स चल रही है, उसके बाद एक टॉपिक हो जाने के बाद में, यानी आप ये मान के चलिए कि नवंबर के अंदर, कब? नवंबर के अंदर 10 तारीख के बाद में जो है मेरे द्वारा कोशिश की जाएगी कि आप लोगों के लिए chemistry का बैच भी लेकर आए, और उसके बाद में आपके लिए राजस्थान जीके, physics, chemistry की टेस्ट सीरीज भी लाई जाएगी, और उसके बाद में आपको Biology के लिए हमारे पास में टीचर कोई जुड़ेगा, अभी हालांकि बात चल रही है, तो फिर कोर्स लाया जाएगा। तो अभी मेन फोकस आपको क्या करना है, कैसे करना है, सब चीजें बता दी है। कोर्स का प्राइस 99 ही है, वापस बता देता हूं, और ये 99 दीपावली तक ही है, यानी अक्टूबर एंड, इकतीस अक्टूबर लास्ट डेट है। उसके बाद सीधा बात है भाई, कोर्स का प्राइस बढ़ा दिया जाएगा, 151 हो जाएगा। अब आपको अगर साठ रुपए ज्यादा देने हैं तो वो आपकी इच्छा है, ठीक है। अदरवाइज आप अभी ही बाय कर लीजिए, physics पूरी कर लीजिए, उसके बाद chemistry पूरी करेंगे, उसके बाद Biology. आपको जैसा बताया तीन महीने, तीन महीने में हम तीनों सब्जेक्ट पूरा करवाने का जो है आपसे लगभग दावा करते हैं, क्योंकि physics chemistry तो करवा देंगे, Biology के लिए बात चल रही है, देखते हैं कौन सेट होता है क्या होता है, तो उसके बाद की बात, ठीक है। चलिए, तो मुझे उम्मीद है कि थोड़ा रास्ता आपके क्लियर हुआ होगा दिमाग में, क्या करना है कैसे करना है, और अगर इस प्रकार से आप पढ़ते रहेंगे तो निश्चित रूप से ही आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। पेपर वन का पूरा बता दिया है, chemistry Biology के लिए भी बता दिया, एनसीईआरटी या chemistry की जो आपके आरबीएससी की किताब है उसमें से आप थ्योरी पढ़ लीजिए, उसके बाद में प्रैक्टिस के लिए आपको जो है बाद में बता दिया जाएगा, आपके लिए क्वेश्चंस वगैरह आ जाएंगे, ठीक है। अभी से कोई गाइड वाइड बुक वुक आ जाए ना भाई, बच के रहना, सही बता रहा हूँ, क्योंकि पता है बहुत सारे अभी मार्केट में जो है ना आ गए हैं कि ये बता दो वो बता दो, इस वैकेंसी को मतलब पागलों की तरह कुछ भी बता बता के पढ़ा रहे हैं। चलो वो उनकी इच्छा है। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और जो चीजें आपको यहाँ समझाने का प्रयास किया गया है वो समझ में आई होगी।